आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप बड़ी आसानी से Xiaomi के कोई भी फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हो। आपके पास कोई भी फ़ोन हो सकता है Xiaomi का, जैसे कि Redmi, Poco या फिर Mi का। इनमें से कोई भी फ़ोन आपके पास होगा तो उनमें एम आई यू आई आता है और एम आई यू आई आता है मतलब सभी फ़ोन की सेटिंग सेम ही रहती है। इसी वजह से आपके पास कोई भी फ़ोन होगा Xiaomi का तो आप बड़ी आसानी से अपने फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कि किस तरह से Xiaomi phone को फॉर्मेट करते हैं। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं under best price dot com. Video शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें मैंने पूरी जानकारी दी है ताकि आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। और वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही ऐसे टेक रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मोबाइल को फॉर्मेट करने से पहले मैं आपको दो बातें ज़रूर बताना चाहूँगा। एक है, अगर आप मोबाइल को फॉर्मेट करना चाहते हो तो आपका मोबाइल की बैटरी 50% से अबाव होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपके मोबाइल में बैटरी कम है और आगे और उसी समय आप मोबाइल को फॉर्मेट करते हो और फॉर्मेट करते करते आपका मोबाइल बंद हो जाता है तो मोबाइल डेड भी हो सकता है। इसीलिए अगर आप फॉर्मेट कर रहे हो तो मोबाइल की बैटरी 50% अबाव रखें। और दूसरा है, आप अपने मोबाइल को फॉर्मेट कर रहे हो तो अपने मोबाइल का बैकअप लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपने मोबाइल को फॉर्मेट कर लिया तो जो भी आपके मोबाइल में फ़ोटोज़, वीडियोज़, ऑडियो होंगे वो डिलीट हो जाएंगे और बाद में उसे रिकवर नहीं कर सकते। इसीलिए अगर आप मोबाइल को फॉर्मेट कर रहे हो तो अपने मोबाइल का बैकअप लेना चाहिए। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे कितनी एम बी यूज़ हुए हैं और यहाँ पे जो भी एम बी यूज़ हुए यहाँ पे देख सकते हो thirteen point sixty seventy six G B और सेवन पॉइंट सेवेंटी टू, मतलब twenty G B, sixty four G B में से ट्वेंटी जी बी मेरा अनयूज़ है, मैं इसे यूज़ नहीं कर सकता। इसी वजह से मैं इस मोबाइल को फॉर्मेट कर रहा हूँ। और दूसरा रीज़न है कि मेरा मोबाइल है वो लैग हो रहा है, हैंग हो रहा है, इसी वजह से भी मैं इसे फॉर्मेट कर रहा हूँ। तो आपको आना है नीचे और यहाँ पर देख सकते हो factory reset करके एक ऑप्शन है, उस पर टैप करना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करेंगे तो इसके नीचे एक और एक ऑप्शन मिल जाता है इरेज ऑल डेटा, यहाँ पे क्लिक करना है। लेकिन अगर आप इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करते हो तो आपको बैकअप लेना ज़रूरी है। अगर आपने बैकअप नहीं लिया तो आपका जो भी डेटा होगा वो डिलीट हो जाएगा और आप उसे रिकवर नहीं कर सकते हो। तो इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करने के बाद जो भी आपका पासवर्ड है वो इंटर करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका एम आई क्लाउड लॉगिन होगा तो यहाँ पे एम आई क्लाउड का लॉगिन पूछेगा। अगर नहीं लॉगिन होगा तो आपको डायरेक्टली वो फॉर्मेट के लिए पूछेगा। तो यहाँ पे मुझे एम आई क्लाउड मेरे मोबाइल में लॉगिन है, इसीलिए मुझे यहाँ पे एम आई क्लाउड का पासवर्ड डालना है।
और यहाँ पे देख सकते हो ये पूछ रहा है कि अभी आपका डेटा factory reset करना है या नहीं। अगर मुझे करना है तो मुझे यहाँ पे ओके बटन आ जाएगा, अगर नहीं करना चाहता तो मैं इसे कैंसिल कर सकता हूँ। अगर यहाँ पे मैं फ़िलहाल मैं करके नहीं दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से करते हैं, लेकिन अगर आप फॉर्मेट करना चाहते हो तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और आपका मोबाइल फॉर्मेट स्टार्ट हो जाएगा, आपका मोबाइल फॉर्मेट हो जाएगा।
तो कुछ इस तरह से बड़ी आसानी से आप Xiaomi का कोई भी मोबाइल को फॉर्मेट कर सकते हो।
अभी मैं आपको दूसरी चीज़ बताता हूँ, दूसरी मेथड बताता हूँ। तो आपको इसे मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ और मैं इसे अभी आप मैं इसे फ़ोन को स्विच ऑफ कर देता हूँ। पूरी फ़ोन को टर्न ऑफ करने के बाद पूरी तरीके से इसे फ़ोन ऑफ होने देना है। और यहाँ पे देख सकते हो पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ दबाना है। जैसे फ़ोन ऑन हो जाएगा तो आपको पावर बटन के ऊपर से हाथ निकालना है, और लेकिन यहाँ पे मेरा जो ये बटन है वॉल्यूम डाउन बटन, उसको नहीं निकालना है। अभी मुझे यहाँ से निकाल सकता हूँ। और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तीन ऑप्शन, रिबूट, वाइप डेटा और कनेक्ट विथ मी असिस्टेंट। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे मुझे वाइप डेटा करना है तो मैं वाइप डेटा पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे, यहाँ से आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको पूछेगा वाइप ऑल डेटा या फिर बैक टू मेन्यू। जैसे आप वाइप ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्मेटिंग स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे आपको कंफर्म के लिए पूछेगा। यहाँ पे देख सकते हो, सकते हो confirm wipe all data, this can not be undo. मतलब अगर आपने ये का कर दिया तो ये अंडू नहीं होगा और आपके मोबाइल में जितना भी डेटा था वो यहाँ से चला जाएगा। तो फिलहाल मैं कंफर्म कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं कंफर्म करूँगा तो मेरा मोबाइल फॉर्मेट शुरू हो जाएगा, फॉर्मेटिंग स्टार्ट हो जाएगी और मैं कंफर्म कर देता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हो मेरे मोबाइल का फॉर्मेटिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो कुछ इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल को, कोई भी अपने Xiaomi का मोबाइल को फॉर्मेट कर सकते हो, क्योंकि हर मोबाइल में जो यूआई होता है एम आई यू आई ही होता है और सारे मोबाइल में Xiaomi के एम आई यू आई ही आता है, जिस वजह से सभी मोबाइल में Xiaomi के सभी सेटिंग सेम ही होती है। तो कुछ इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने Xiaomi का कोई भी मोबाइल को बड़ी आसानी से फॉर्मेट कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।